हेलो फ्रेंज्स माइनेम इस सी रजनी अगरवाल होप सो आप सबने मेरी फर्स वीडियो देखी हो जिसमें मैंने शेयर करा था अपनी सीए जनी जिसको दस साल लगे थे पूरा होने में तो मुझे उस वीडियो को बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला बहुत सारे लोग कर सकते हो तो उस वीडियो के अंदर बहुत सारे कमेंट्स आएवे थे तो उसमें से कुछ कमेंट्स ऐसे थे जो पटिकलर एक टॉपिक पे थे जिसका मैंना लिख करने आंसर देना चाहते थी विकॉस वह सही नहीं रहता अगर मेरे से कोई टिप मांग तो मेरा फर्स बनता अपनी पढ़ाई में आपकी स्ट्राइजी में कि आप क्लियर हो है तो मैं वही आप लोग के साथ अपना एक्स्विरेंश शेयर करना चाहरे हूं जब मैंने पांच एटम दिए तो मैंने रियलाइस करने का सोचा कि यार मैं क्यों बार-बार फेल हूरी हूं मैं इतनी भी ड पास हो ही और शйора में दोखिस नहीं करती तो मैं पास नहीं होती है मैं आप लोगों के साद हो शेयर करना चाहती हूं अजयर हो कुछ बेनिफिट हो शायद आप लोग यह उपना हो तो आप लोगों का क्लियर हो जाया उस में से First चीज यह थी कि मैंने सारे नोच चेंज कर openly मैं जिन नोच से पढ़ती थी तो मैं को यही लगा सबसे पहला कहीं ऐसा तो नहीं है कि मेरे नोच बहुत जादा आउट्टेटिटी हो गए और चीज़े काफी चेंज हो चुकिया मैं उन्हीं को पढ़के जा रही हूं और पास नहीं हो पारी तो मैंने क्या करा मेरे फर्स ग अब तो उनकी तरफ देखो मत बस आपको उसमें से जो रेलिवन लगता है सिरो उसको देखो अपने आप न्यू नोच लो उनसे पढ़ाई स्टार्ट करोई नो जब आप नए नोच से पढ़ाई स्टार्ट करोगे ना तो आपको पढ़ने में मजा आएगा क्योंकि हो सकते में लग क्या कर रही है तो अधे पर अपने ली अफ्ल एक सब्जेक्ट को एक बार है क्या क्या अच्छा कूशन आया था क्या बख सदेगा क्या वह रहताद कीजिए तो छलग मैं अच्छार्ट को देखना और आप मानों कर मैंने रियलाइज के पेपर बहुत सिंपल थे कह कि एक्जाम्स को बहुता था तफ समझती थी मुझे लगता था यह तो मिट से हो यह नहीं सकता है जब मैंने कोशन देखे ना मुझे रियलाइजिए अगर मैं थोड़ी सी महनत अच्छे से कर लेती तो मैं कब की पास हो चुकी होती तो यू नो सबसे ज़ादा इंपोर्टन चीज़ प्लीज पास्टियर्स के पेपर्स जरूर करो वह आपको तरीका बताते हैं कि एक्जाम में कुशन किस तरीके से आते हैं आपको क्या लिखना चाहिए क्या आपका एक्जामिनर आपसे चाहता है वह आपको बहुत हेल्प करे लिए तो आप उसके अंदर अपने पास्टियर्स के पेपर सॉल करो आप आप आटीप सॉल करो एट लीस्ट दो पीछेगी और आप MTP करो क्योंकि आपका भी अबजर्व करना कि हर पेपर के अंदर दो यह तीन कुशन जरूर ऐसे होते हैं जो यहां तो आपके पास्टियर अब आपके आपके अटी इसे में से आपकी एम टेप में से तो जब वह कोशन आप देख ते हुझ अपने एक्जाम के अंदर आको इतना मोटिवेशन मिलता पलता है यार यह तो मेरे देखेवे कुशना है इसमें तो गलत करी नी सकता और वह आपका पूरा पेपर आपसे खरवाता है और एक और बात आप ध्यान लगना आपको लगर होगा मैंने दो बाते भोली ती यहाद आती रहती है चीज़े एक बात यह कि कोशिश करो पेपर पूरा अट्रम करने की नहीं भी आता तो भी आप सोचने की कोशिश करो कि आप उस सिचुएशन को एनलाइज करो कि यार मैं कुछ ही लिख सकूँ जो रेलेवेंट हो क्योंकि कई बार के होता हमें पूरा नहीं आता लेकिन थोड़े से लिखने के भी नंबर मिल जाता और आप जैसे जानते होंगे कि बूद्धून से घड़ा बढ़ता है तो कहीं आदा नंब यही नंबर हमारे को मिल के पास कराने की कुशिश बहुत करते हैं तो प्लीज चेंज और नोट आप आप एंटीपी और पास पेपर जरूर करके जाओ अगर एक बार मेरे कहने पर प्लीज मैं आपको बोलू एक बार यह ना स्ट्राइजी अपना के देखो मुझे इसी से र अपनाई की यार में पोल अगराँ है पिर कुछ ऐसी घर पर हुरिया थे मैंने अपनी आरीटी कि क्लास दूआ लोली मैंने लुक्त दूआ हो ऐली मैंने कॉस्टिंगे अपना जर्मा और उन ने नोच से बढ़ा ही करी और स्मय ने अर्वी करी MTP करी और पास्टेस के पेपर करें और मेरे पस रिजल्ट क्या है आप पास होई मैं मेरे नंबर बहुत अच्छे नहीं आया कर आप यह सोच रहोंगे ना कि इन सबसे मेरे नंबर करीवें 200-300 मेरे नंबर जरिफ वही 202-204 इसके इसके आस्पास ही आए बाट यूनों सी कि अनदर नंबर मैतर बिल्कुल नहीं करते हैं पास होना अपने आप में मैतर करते हैं यूनों सी ए इस डिगरी जो आपको यूनों इतनी अच्छी चीज फील कराते है जब आप क्लियर करते हो कि यार मैं आज कुछ बन गया है मैंने अपने नेम के आगे कुछ दो लेटर है और वह बहुत अच्छा फील करवाती है तो बाकि आपको और भी किसी चीज में लगे कि आपको डाउट है या आप मेरे से कुछ यूनों पूछना चाहते हो कुछ मेरा एक्स्पीरेंस लेना चाहते है तो मैं आप लोगों के लिए आप मुझे मेसेजिज करें प्लीज ऐ आपने पढ़ने की कोशिश करी दो दिन आप पढ़े तीसरे दिन नहीं पढ़ा अरे नहीं पढ़ा गया तो नहीं पढ़ा गया तो नहीं पढ़ा गया लीविट अगले दिन पढ़ाई करो अगले दिन पढ़ाई करो अगले दिन पढ़ाई करो अगले दिन पढ़ाई करो पढ़ाई नहीं हो रही प्लीज उस टाइम पर पढ़ाई को थोड़ा साइड में रख दो जो आपको अच्छा लगे वो करो और कुछ टाइम बाद उसके दुवारा जाओ मैं आपको गिरंटी के साथ कह सकती हूं कि वो चीज़े आपसे परसे पढ़ाई आपसे हो जाएगी तो प्लीज मेरी आजवाईस को फॉलो करना और अगर आपने से कोई भी मेरी आजवाईस को फॉलो करके कुछ यूनो पास होता है या कुछ उसको बेनिफिट होता है ठीक है